बीजेपी ने दो मार्श को लोगसभा चुनाव के ले 155 उमीदवारों की लिस्ट जारी की थी इसमें पार्टी ने भूचपुरी स्टार पवन सिंग को पश्यमंगाल की आसन सोल सीट से उमीदवार भी बनाया था हाला कि बाद में पावन सिंग ने बीजेपी नेतित का अभार जटाते वे सोशल मीडिया पर पोस्ट का चुनाव नहीं लड़ने की जानकारी थी सूतर बताते हैं कि अगर पावन सिंग आसन सोल से चुनाव लड़ते तो उनके जीतने की पूरी संभाव ना थी पार्टी के सर्वे में इस बात की जानकारी सामने आई है लेकिन अब पता चलाए कि अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो बीजोपी को एक सीट की वज़े से पास सीटों पर नुक्साम लठाना पड़ सकता था इसकी सबसे बड़ी वज़ा है पवन सिंग के गाने दरसल पवन सिंग ने जो गाने गाए हैं उसमें बंगाली माल, बंगाल का पानी, सौतिन, लाइम, बंगाल से जैसे अभधर गाने शामिल है अब ऐसे में विरोधी दरी से बंगाल की इसमित और बंगाली महिलाओं के अपमान से जोड रहे थे और इस पर पार्टी को जवाब देना भारी पड़ जाता इसके अलावा जैसे ही पवन सिंग को टिकेट मिला तो इसके बाद सबसे ज़्यादा विरोध पार्टी के अंदर ही हुआ और कई निताओं ने पवन सिंग को हटाने के लिए मिशा और जेपी नड़ा को लेचे लिगा जानकारी के मताबक उनके टिकेट मिलने से पार्टी कारेकरता नारास थे पवन सिंग को टिकेट मिलने से मैलाओं के खलाफ अत्यचार पर स्टैंड भी कमजोर पर जाता वो भी ऐसे समय में जब बीजेपी संदेश खाली में महिलाओं के खलाफ हुए अरत्यचार के लिए मूर्चा खुले हुए है अब ऐसे में एक व्यक्ति को टिकेट देना जिसने बंगाल के महिलाओं को लेकर अब अद्र गाने बनाये हो पार्टी के लुकसान दे हो सकता था वही खबर है कि पार्टी ने सब चीजों का अंकलन करने के बाद इस सीट पर महिला को टिकेट देने का मन मना लिया है ताकि नारी शक्ति वंदन के अभियान को बन दिया जा सके सुत्रों के मताबिक पवन सिंग को कहा गया है कि आप ट्वीट कर चुनाव लड़ने से मना करते ताकि बीजेपी सेल्फ कोर से बच सके